इस आईपीएल का पैंतीसवां मुकाबला जो है दिल्ली और हैदराबाद के बीच में होने वाला है और यहाँ पे आप लोग कौन-कौन से प्लेयर्स को लेके जाओगे, कौन-कौन से प्लेयर आपके लिए बेस्ट करने वाले हैं और कौन-कौन से खिलाड़ी जो है आप लोग अपने टीम में रखोगे आज के इस मैच में, तो सब कुछ जानेंगे पूरा डिटेल में। तो आप लोग वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिएगा ताकि सब कुछ आपको अच्छे समझ में आ जाए और फिर आप लोग ईजिली यहाँ पे बेस्ट टीम बना पाओ और अच्छी खासी विनिंग कर पाओ। तो चलिए जानते हैं सब कुछ, लेकिन उससे पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए जानते हैं यहाँ पे सब कुछ पूरे डिटेल में। सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि आज का जो मुकाबला कहाँ पे होने वाला है, वेन्यू क्या है। तो आपको मैं बताऊं कि यहाँ पे अरुण जेटली स्टेडियम दिल्ली में होने वाला है मुकाबला आज का और यहाँ का एवरेज स्कोर जो है 179 होता है और बैटिंग पिच अच्छा होता है, यहाँ पे पेसर्स को हेल्प मिलेगा। और उसके साथ साथ यहाँ पे जो है कौन कौन से खिलाड़ी आज बेस्ट करते हुए नजर आएंगे तो उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। आज जो है यहाँ पे सबसे पहले देखा जाए तो डेविड वार्नर जो है वापसी कर सकते हैं और पृथ्वी शॉ के साथ ओपन करेंगे। वही जेक फ्रेसर मैकगर्क को वन डाउन भेजा जाएगा। ऋषभ पंत नंबर फोर पे खुद को रखेंगे या फिर अभिषेक पोरेल को भेजेंगे। उसके बाद बाकी जो ऑलराउंडर है वो सभी खिलाड़ी यहाँ पे नजर आएंगे। वही अभिषेक शर्मा और ट्रेविस हेड जो है हैदराबाद के लिए ओपन करते हुए नजर आएंगे। एडम मकरम वन डाउन खुद आ सकते हैं या फिर राहुल त्रिपाठी को भेज सकते हैं। उसके बाद हेनरी क्लासेन है, शहबाज अहमद है, फिर आपके बॉलर्स जो यहाँ पे है काफ़ी बेस्ट कर सकते हैं, पैट कमिंस, नटराजन और भुवनेश्वर कुमार। ठीक है, यहाँ पे और कौन कौन से खिलाड़ी हैं जो हम लोग यहाँ पे टीम में रख सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं आपको एक टीम बना के देता हूँ, उसके बाद मैं बताता हूँ सब कुछ डिटेल आपको। सबसे पहले यहाँ पे अगर देखा जाए विकेट कीपर के सेक्शन में तो हेनरी क्लासेन और ऋषभ पंत दोनों काफ़ी ज़बरदस्त पिक होने वाले हैं। ट्रेविस हेड और उसके साथ साथ अभिषेक शर्मा और यहाँ पे खेलते हैं अगर डेविड वार्नर तो डेविड वार्नर को रखेंगे, अदरवाइज जेफ फ्रेसर मैकगर्क को रखिएगा आप लोग। उसके बाद यहाँ पे देखा जाए तो आपके लिए मकरम है और अक्षर पटेल है, आप दोनों के साथ जा सकते हो। वहीं अगर देखा जाए तो पैट कमिंस काफ़ी अच्छे बॉलर हैं। फिर आप लोग यहाँ पे खलील अहमद को, मुकेश कुमार को रख सकते हो और उसके साथ साथ अगर देखा जाए इनके अलावा आप लोग जो है कौन से खिलाड़ी को रखोगे तो मयंक मार्कंडे को ट्राई कर सकते हो, नटराजन को ट्राई कर सकते हो और कुलदीप यादव भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन आपके पास हो जाते हैं। तो आप या तो कुलदीप यादव को रख लो या फिर नटराजन को रखो, ये दोनों बेहतर करते हुए नजर आएंगे। और हो सके तो आप लोग एक टीम जो है दिल्ली के फेवर में बनाइएगा क्योंकि दिल्ली यहाँ पे विन करने के दावेदार है और विन कर भी सकती है। वही देखा जाए तो हैदराबाद भी काफ़ी अच्छी टीम है और काफ़ी अच्छे फॉर्म में है और आईपीएल में लगातार दो दो बार इन्होंने अपना ही हाईएस्ट रिकॉर्ड बना के फिर उसी रिकॉर्ड को तोड़ दिया। तो आपको पता है किस मतलब कितना खतरनाक खेल रही है हैदराबाद की टीम और काफ़ी ज़बरदस्त हो रहा है सब कुछ हैदराबाद के लिए। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे कैप्टन और वीसी के लिए आप लोग किनको किनको ट्राई कर सकते हो। तो सबसे पहला अगर कैप्टन पिक के बारे में देखा जाए तो ट्रेविस हेड काफ़ी अच्छे कैप्टन ऑप्शन है आपके लिए और वीसी के लिए आप जो है अभिषेक शर्मा को ट्राई कर सकते हो, ऋषभ पंत को, हेनरी क्लासेन को, जेफ फ्रेसर मैकगर्क को या फिर मकरम को ट्राई कर सकते हो। मेरे तरफ से अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे वीसी के लिए हेनरी क्लासेन काफ़ी अच्छे ऑप्शन है, तो आप जो है इन लोगों को लेके यहाँ पे टीम बना सकते हो और ये टीम काफ़ी अच्छी आपके लिए हो सकती है। ठीक है, यहाँ पे अगर सबसे पहले देखा जाए कि दोनों टीम के जो टॉप बैट्समैन टॉप बॉलर हैं कौन-कौन से हो सकते हैं, तो दिल्ली की तरफ से टॉप बैटर जो है ऋषभ पंत हो सकते हैं और हैदराबाद के टॉप बॉलर में भुवनेश्वर कुमार हो सकते हैं। वही अगर देखा जाए तो यहाँ पे आज का जो मुकाबला है काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है। अरुण जेटली स्टेडियम जो है काफ़ी अच्छा है और यहाँ पे आपको रन बनते हुए दिखेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे कि अरुण जेटली का जो स्टेडियम है यहाँ पे टोटल 86 मैच हुए हैं, जिसमें से बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम जो है 38 मैच जीती है और बैटिंग सेकंड करने वाली 45 मैच जीती है और एक मैच यहाँ पे टाई रहा था, नो रिजल्ट मतलब उसका नहीं आया था। फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर यहाँ पे 165 हो जाता है, सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर 152 हो जाता है, यानी कि जो भी टीम यहाँ पे 180 190 करीब बनाएगी वो इजीली डिफेंड कर सकती है, अदरवाइज चेंज भी किया जा सकता है। हाईएस्ट टोटल स्कोर यहाँ पे 231 पे 4 हुआ है, लोएस्ट टोटल यहाँ पे 66 पे 10 हुआ है। और उसके साथ साथ देखा जाए यहाँ पे तो यहाँ पे जो है पेसर्स के द्वारा कितने विकेट लिए गए हैं, स्पिनर्स के द्वारा कितने विकेट लिए गए हैं, ताकि हम लोग जो है यहाँ पे पेसर और स्पिनर्स को अपने टीम में रख पाएँ। तो विकेट अगर देखा जाए पेसर्स के द्वारा तो पाँच सौ अंठानवे विकेट टोटल यहाँ पे अरुण जेटली स्टेडियम पे लिए गए हैं और स्पिनर्स जो है दो सौ तिरानवे विकेट लिए हैं। तो पेसर विकेट परसेंटेज देखोगे तो sixty seven point one two percent का हो जाता है, वही स्पिनर विकेट परसेंटेज देखोगे तो thirty two point eight eight percent का हो जाता है। अब बात करते हैं यहाँ पे दिल्ली और हैदराबाद का हेड टू हेड रिकॉर्ड देखा जाए तो टोटल 23 मैच हुए हैं और यहाँ पे हैदराबाद जो है 12 जीती है, ग्यारह दिल्ली जीती है। और यहाँ पे अगर देखा जाए जो दिल्ली में मुकाबले हुए हैं, दिल्ली में छः मुकाबले हुए हैं, जिसमें से हैदराबाद पाँच जीती है और दिल्ली एक जीती है। तो दिल्ली में भी आप समझ सकते हो हैदराबाद का पलड़ा कितना भारी है। उसके बाद अगर देखा जाए यहाँ पे तो प्लेयर्स के बारे में बात करते हैं, दिल्ली कैपिटल्स के जो प्लेयर मोस्ट रन बनाए हैं अभी तक आईपीएल 2024 में, और वही हैदराबाद के जो प्लेयर है जो मोस्ट रन बनाए हैं आईपीएल 2024 में, उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहले देखा जाए तो ऋषभ पंत जो है, ऋषभ पंत यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने टीम में रखा है, दो सौ दस रन बनाए हैं। ट्रिस्टन स्टब्स जो है एक सौ नवासी बनाए हैं, जिनको मैंने अभी टीम में जगह नहीं दिया है। और उसके साथ साथ अगर देखोगे डेविड वार्नर जो है एक सौ छियासठ बनाए हैं और आज वो खेल सकते हैं। वही पृथ्वी शॉ को आप लोग देखो, यहाँ पे पृथ्वी शॉ आपको दिख जाएंगे, तो पृथ्वी शॉ ने यहाँ पे 158 यहाँ पे बनाया है, ठीक है, पृथ्वी शॉ ने 158 बनाया है। वही बात करते हैं हैदराबाद की तरफ से, तो देखोगे सबसे हाईएस्ट अभी तक रन गेटर है हेनरिक क्लासेन, दो सौ तिरपन रन बनाए हैं। उसके बाद सेकंड नंबर पे है ट्रेविस हेड, ट्रेविस हेड ने यहाँ पे जो है 235 रन बनाए हैं। फिर अभिषेक शर्मा आ जाते हैं जो 211 बनाए हैं। उसके बाद यहाँ पे मकरम आ जाते हैं, मकरम को देखोगे तो मकरम जो है एक सौ उनसठ रन टोटल बनाए हैं। तो यह है टॉप बैटर जो मोस्ट रन बनाए हैं 2024 में। अब सबसे ज़्यादा विकेट के बारे में बात करते हैं कि दिल्ली तरफ दिल्ली की तरफ से मोस्ट विकेट टेकर कौन है, हैदराबाद की तरफ से मोस्ट विकेट टेकर कौन है। तो बात करें यहाँ पे सबसे पहला नाम आता है यहाँ पे खलील अहमद का दिल्ली की तरफ से, इन्होंने 10 हाईएस्ट विकेट लिए हैं। उसके बाद दूसरा जो बॉलर है यहाँ पे आपको दिख जाएगा मुकेश कुमार के रूप में, इन्होंने 8 विकेट लिए हैं। उसके बाद कुलदीप यादव जो है 6 विकेट लिए हैं। ईशांत शर्मा जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, इन्होंने भी 6 विकेट लिए हैं। वही अगर बात किया जाए तो पेट कमिंस जो है 9 विकेट लिए हैं। टी नटराजन जो है यहाँ पे आप लोग देख सकते हो 6 विकेट। मयंक मार्कंडे जो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे 5 विकेट लिए हैं। वही जयदेव उनादकट जो है आपको यहाँ पे देखोगे तो जयदेव उनादकट ने यहाँ पे 4 विकेट निकाले हैं। तो ये सभी के सभी बॉलर बहुत ज़बरदस्त है और आपको बहुत बेहतर करते हुए नजर आ सकते हैं।
अगर देखो आप दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से कौन कौन से खिलाड़ी आज खेल सकते हैं तो David Warner, Prithvi Shaw, Rishabh Pant, Tristan Stubbs, Abhishek Porel और फिर यहाँ पे शाई होप, सुमित कुमार या फिर अक्षर पटेल, फिर ईशांत शर्मा, मुकेश कुमार, कुलदीप यादव, खलील अहमद। अगर डेविड वार्नर आते हैं तो फिर देखना होगा कि ट्रिस्टन स्टब्स को बैठाया जाता है या फिर जेक फ्रेसर मैकगर को या फिर डेविड वार्नर को भी रेस्ट दिया जाएगा। वही हैदराबाद की तरफ से जो है Travis Head, Abhishek Sharma, Shahbaz Ahmed, Aiden Markram, Heinrich Klaasen, Nitish Reddy, Abdul Samad, Jaydev Unadkat, Pat Cummins, Bhuvneshwar Kumar, Natarajan को यहाँ पे रखा जाएगा। इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट के बारे में बात करें तो बैटिंग फर्स्ट में खलील अहमद जो है और सब्स्टिट्यूट जो है बैटिंग के टाइम जेक फ्रेसर मैकगर आ जाएंगे। वही अगर देखा जाए इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट में हैदराबाद की तरफ से बैटिंग फर्स्ट में मयंक मार्कंडे रहेंगे तो इंपैक्ट सब्स्टिट्यूट में आपको ट्रेविस हेड जो है बॉलिंग फर्स्ट में दिख जाएंगे, ठीक है। वही यहाँ पे देखा जाए कोई इंजरी अपडेट के बारे में तो डेविड वार्नर जो आज खेल सकते हैं और हैदराबाद की तरफ से कोई भी इंजरी अपडेट नहीं है। और यहाँ पे जो भी हम लोग टीम बनाएंगे कुछ इस प्रकार से आपको मैंने बताया और इन प्लेयर्स को आप लोग ट्राई कर सकते हो। ट्रिस्टन स्टब्स को भी अपने टीम में जगह दे सकते हो, जितना ज़्यादा हो सके आप लोग जो है पेसर्स को अपने टीम में रखिएगा। स्पिनर्स में आप लोग कुलदीप यादव को ट्राई कर सकते हो, अक्षर पटेल को ट्राई कर सकते हो, मयंक मार्कंडे को ट्राई कर सकते हो, ये आपको बेहतर रिजल्ट आज दे सकते हैं। बाकी आप लोग अगर तीन चार टीम बना रहे हो तो एक सेवन फोर के कॉम्बिनेशन से बनाना जिसमें हैदराबाद के साथ दिल्ली के चार खिलाड़ी होंगे। दूसरा जो है फिर सेवन फोर के कॉम्बिनेशन से बनाना जिसमें दिल्ली के साथ और हैदराबाद के चार खिलाड़ी होंगे। बाकी सिर्फ छः पाँच और पाँच छः के कॉम्बिनेशन से आप लोग बना के यहाँ पे बेस्ट कर सकते हो। तो उम्मीद करता हूँ जो अभी मैंने बताया आप लोगों को अच्छे समझ में आ गया होगा। इससे कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।